नमस्कार दोस्तों, Ashish Ki Bagia चैनल से मैं आपका दोस्त आशीष आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, सर्दियों का लगभग लगभग आगमन हो चुका है, तो ये अक्टूबर का महीना चल रहा है और ये कुछ आखिरी हफ्ता चल रहा है। तो दोस्तों, अब हमारे जो Adenium के पौधे हैं इनके आराम करने का समय आ गया है। तो दोस्तों, जो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी और मिड फरवरी तक ये समय होता है, ये हमारे Adenium के पौधों के विश्राम का समय होता है। तो इस पीरियड में दोस्तों ये पौधे हमारे डोरमेंसी पीरियड में चले जाते हैं, तो आपको इनमें कोई भी ग्रोथ देखने को नहीं मिलेगी। तो काफ़ी सारे मेरे फ्रेंड्स जानना चाह रहे थे कि विंटर्स में इन Adenium के पौधों की केयर कैसे करनी है। तो आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगा जिनके द्वारा आप अपने Adenium के पौधों को इन सर्दियों में भी स्वस्थ रख सकते हैं और आपको मेन मेन पॉइंट्स आपको ध्यान रखनी है। तो देखिए, ये कुछ Adenium के पौधे हैं जिनमें अभी भी बड्स आ रही हैं और फ्लावरिंग के लिए तैयार हैं, लेकिन सर्दियों का आगमन हो चुका है। तो जो ध्यान देने योग्य बात यह है कि दोस्तों, सबसे पहला पॉइंट हमारा जो है ये है कि जो भी आपके पौधे हैं तो उनमें जो भी ख़राब पत्तियां हैं, ड्राई पत्तियां हैं, डेड पत्तियां हैं, सिक आपको उसमें कोई लीफ दिखाई पड़ रही है, उन सब पुरानी पत्तियों को आप अपने प्लांट से बिल्कुल हटा दीजिए। इसका फ़ायदा दोस्तों ये क्या है कि इसे जो भी आपके प्लांट में फंगस इत्यादि की समस्या हो सकती है वो नहीं होगी। साथ ही दोस्तों, जब इसमें पत्तियां ये सूखी हट जाएंगी तो पौधे को पर्याप्त मात्रा मात्रा में जो प्रॉपर सनलाइट है वो सनलाइट मिलेगी। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो हमारा Adenium का पौधा है वो धूप का पौधा है और इसे ज़्यादा से ज़्यादा सनलाइट की आवश्यकता होती है। तो पहला पॉइंट दोस्तों यही हो गया है कि जो भी आपकी इस तरह का जो पत्तियां हैं उन पत्तियों को आप हटा दीजिए। तो आप देखेंगे क्या धीरे धीरे महीने में जैसे जैसे महीना बीतता जाएगा आपके कुछ पौधे जो हैं बिल्कुल ही Adenium जो पौधे हैं आपके वो पत्तियां बिल्कुल ड्रॉप कर देंगे। तो ये देखिए, ये कुछ पौधे हैं जिनकी पत्तियां बिल्कुल ड्रॉप हो चुकी हैं, जबकि कुछ पौधों में अभी भी कलियां बन रही हैं और पत्तियां भी हैं। तो ये प्लांट टू प्लांट वेरी करता है, तो इसमें कोई घबराने की बात नहीं है कि आपके प्लांट की पत्तियाँ पीली पड़ रही हैं। ये सीजन के कारण स्वाभाविक रूप से होना ज़रूरी है, ये इनके आराम का समय है। अब दोस्तों बात करते हैं हमारे अगले पॉइंट की। तो सबसे मेन पॉइंट तो ये हो गया कि आप जो भी पत्तियां हैं उनको सब हटा दीजिए। और आप क्या करना है, जो भी आपका गमला है दोस्तों, जिस पॉट में वो लगा है उस पॉट को बिल्कुल साफ़ रखना है। तो ये सेकंड पॉइंट हो गया। जो भी उसके वीड हैं या जो आपकी सूखी हुई पत्तियां हैं जो उसमें गिरी पड़ी हुई हैं उन सबको हटा देना है। तो जैसे ये पत्तियां देखिए कितनी सारी इसमें हमारे पॉट में गिरी पड़ी हैं और हमने ऊपर से सफाई करी तो ये पत्तियां सारी उस पर गिर गई हैं। तो कई बार लोग कहते हैं कि इनको पड़ी रहने दो तो ये जो है सॉइल में मिल जाएंगी, इससे कंपोस्ट बन जाएगी, लेकिन Adenium के केस में आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। और आप जो भी पत्तियां सूखी या फिर कोई खरपतवार है, कोई वीड है, अगर वो उसमें गिरा है तो उसको आप हटा दीजिए। ये देखिए, ये प्लांट देखिए दोस्तों, फ्लावरिंग के लिए बिल्कुल तैयार है, बर्ड्स बिल्कुल रेडी हैं ब्लूम करने के लिए। तो ये प्लांट टू प्लांट वेरी करेगा कि आपको करना क्या है। अगर उसमें पत्तियाँ हरी हैं तो कोई समस्या नहीं है, लेकिन जो सूखी पत्तियाँ हैं या फिर कोई उसमें खरपतवार है, वीड है, उनको आप अपने गमले से हटा दीजिए। अपने आप गमले को स्वस्थ, बिल्कुल साफ रखिए, स्वच्छ रखिए। इससे क्या है कि फंगस इत्यादि की समस्या आपके जो भी Adenium में मेन प्रॉब्लम आती है, वो इसका जो कोडेक्स है वो नीचे से गल जाता है, तो वो समस्याएँ इसमें नहीं आएंगी। इस तरह कोई फंगस भी नहीं लगेगा। और आप जो आपके पॉट की जो सॉइल है उसको लूज रखना है। तो ये सारी सफाई करने के बाद आपको हल्की सी इसमें गुड़ाई करनी है। तो चलिए करते हैं गुड़ाई। इस दौरान ध्यान देने योग्य बात यह है कि आप हल्के हाथों से गुड़ाई करें और जो भी हमारे Adenium के प्लांट्स हैं उनकी रूट डैमेज ना होने पाए। तो इस तरह जब हम सॉइल को लूज़ कर देते हैं तो एक तो जो सूरज की किरणें हैं उनसे जो है इसकी जो अंदर तक पहुंचती हैं और जो भी सॉइल के अंदर कीड़े मकोड़े हैं वो भी ख़त्म हो जाते हैं और प्लांट की जो रूट्स को थोड़ी सनलाइट मिल जाती है और प्लांट की जो रूट्स हैं वो हेल्दी रहती हैं। तो सर्दियों के मौसम में वैसे भी जो है काफ़ी धूप की कमी आती है, तो अभी समय सही समय है, तो आप थोड़ा सा इस तरह गुड़ाई कर देंगे तो पौधों की जो रूट्स हैं उनको भी सूरज की रोशनी मिल जाएगी। ये देखिए, मैं आपको कुछ प्लांट करके इससे दिखा रहा हूँ। तो ये काफ़ी, देखिए ये प्लांट काफ़ी बड़ा हो गया है, इसके भी जो पत्ते ख़राब हो रहे हैं उनको हटा देते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों हमारे अगले पॉइंट की। तो दोस्तों इस मौसम में आपको किसी प्रकार की प्रूनिंग नहीं करनी है, किसी प्रकार की कोई कटिंग नहीं करनी है और ना ही आपको इस मौसम में पौधों को रिपोर्ट करना है Adenium के। क्या होता है कि जो हमारे Adenium के पौधे होते हैं, मान लीजिए काफ़ी बड़े हो गए हैं, जैसे मैंने आपको ये प्लांट दिखाया, काफ़ी बड़े हो गए हैं, तो हम लोग क्या करते हैं कि जो है सोचते हैं उसकी कटिंग कर दें, अभी तो मौसम सही है कटिंग कर देते हैं। तो लेकिन अगर कटिंग कर देंगे और तो इसमें आपको उसमें कोई ग्रोथ नहीं दिखाई पड़ेगी, बल्कि हो सकता है कि आपका प्लांट ख़राब हो जाए। तो आपको इस मौसम में किसी भी प्रकार की कोई भी, जैसे मैंने आपको बताया, किसी भी प्रकार की इन्हें प्रूनिंग नहीं करनी। देखिए ये कितना लंबा हो रहा है, अगर हम चाहें तो इसकी कट कर दें, लेकिन ये सीजन नहीं है इनकी कटिंग का। तो जो भी आप प्रूनिंग का काम करेंगे, कटिंग का काम करेंगे या फिर Repotting का काम करेंगे दोस्तों, वो मिड फरवरी के बाद ही करेंगे, इस समय कुछ नहीं करेंगे। ये प्लांट देखिए, इसमें ये ग्राफ्टेड पोर्शन से नीचे ये ब्रांच निकल आई है, मैं इसको भी नहीं काटूंगा, जैसे कि तैसे इसको रख देंगे और उसके बाद फरवरी में जो भी कुछ करना है इनका उपचार फरवरी में करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर आप बीच में स्किप कर देते हैं तो हो सकता है कोई बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपसे छूट जाए। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल Ashish Ki Bagia में आज पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते चलिएगा। साथ ही अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो हम बात कर रहे थे दोस्तों कि इस महीने में किसी प्रकार की निराई गुड़ाई के अलावा आपको कोई कटिंग नहीं करनी है, कोई प्रूनिंग नहीं करनी है, कोई Repotting नहीं करनी है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, एक महत्वपूर्ण पॉइंट होता है वाटरिंग की। तो सर्दियों में क्या है दोस्तों, आपको उनकी पानी देने का विशेष ध्यान रखना पड़ेगा। आप जो है पौधों को 15 से 20 दिन में सिर्फ एक बार पानी देंगे। ज़्यादा बड़े पौधे हैं आपके, 2-3 साल पुराने पौधे हैं तो 15 दिन में एक बार पानी सफिशियंट है उनके लिए। और आपने कोडेक्स जो ये पौधे के होते हैं, नीचे तने होते हैं, इनको इस तरह प्रेस करके देख सकते हैं, वो सॉलिड होंगे तो उनमें कोई समस्या नहीं है। तो ये पानी को अपने में स्टोर रखते हैं और सर्दियों में ये बिल्कुल निष्क्रिय होते हैं, डोरमेंसी पीरियड में होते हैं, तो इसलिए इनको पानी की कम आवश्यकता होती है। और अगर दोस्तों आप इन्हें ओपन में रखते हैं तो भी ये ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेते हैं पानी को, तो वो उनके लिए ख़तरनाक है। तो इनमें जो भी वाटरिंग है उसका आपको विशेष ध्यान रखना है, पानी इन्हें कम से कम देना है। जब आप पानी देंगे तो एक बार आप इन्हें बढ़िया से पानी दे दीजिए, उसके बाद इन्हें पानी देने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो अगर पौधा, पौधा आपका बड़ा है तो आप महीने भर में वाटरिंग कीजिए, कोई समस्या नहीं आएगी। ये देखिए, बहुत सारे मेरे पास प्लांट हैं, उनमें से कुछ मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो आप अपने जो पौधे के कोडेक्स को ज़रूर देख लीजिए, कोडेक्स को चेक करके देखिए, अगर वो सॉलिड है तो कोई समस्या नहीं है। ये देखिए, इस प्लांट की सारी लीव्स गिर गई हैं, तो कुछ में बर्ड्स भी आई हुई हैं। सब प्लांट्स का नेचर अलग-अलग होता है। अब बात करते हैं दोस्तों हमारे नेक्स्ट पॉइंट की। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों क्या है, फर्टिलाइजर। अब हमारे इस प्लांट में बर्ड्स आई हुई हैं, लेकिन हम किसी प्रकार का कोई इसमें फर्टिलाइजर नहीं देंगे। जिनमें बर्ड्स आई हैं तो ठीक है, और अगर इसमें किसी में बर्ड नहीं आई है तो भी ठीक है। तो प्लांट जैसा है उसको वैसा ही रहने देना है। इस समय इन्हें किसी प्रकार के कोई फर्टिलाइजर की आवश्यकता नहीं है। तो ये जो महीना है अक्टूबर का लास्ट का, अक्टूबर हो गया आपका, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, फरवरी मिड फरवरी के बाद इन्हें हम रिपोर्ट करेंगे और इन्हें फर्टिलाइजर देंगे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों लोकेशन की। क्या होता है दोस्तों, सर्दियों में सबसे बड़ा पॉइंट है लोकेशन का। जैसे ये ओपन में रखे हैं तो इन्हें दिन की धूप तो मिलती है, लेकिन इन्हें रात का समय में काफ़ी सर्दी होने लगी है और कोहरा इत्यादि, ओस इत्यादि काफ़ी पड़ने लगी है, तो ये प्लांट्स के लिए नुकसानदायक हो सकती है। तो इन पौधों को दोस्तों हमें क्या करना पड़ेगा, किसी ऐसी जगह पे शिफ्ट करना पड़ेगा जिनमें इन्हें धूप तो मिले लेकिन इन्हें सीधी ओस ना गिरे इनके ऊपर। तो इनको हम शिफ्ट करते हैं सेट के नीचे। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये पौधे हमने सेट के नीचे कुछ शिफ्ट करना शुरू कर दिया है। बाकी सीधे धीरे धीरे मैं सारे पौधे शिफ्ट कर दूंगा। और अब इन्हें सुबह की धूप तो मिल जाती है और कुछ पौधों को शाम की धूप मिल जाएगी, लेकिन इन पे सीधे जो है कोहरे का प्रभाव नहीं पड़ेगा, इन पे सीधे कोहरा गिरेगा नहीं, इन पे सीधे ओस नहीं गिरेगी। तो ये पौधे हमारे सर्दियों में भी स्वस्थ रहेंगे, ग्रोथ नहीं दिखेगी लेकिन स्वस्थ रहेंगे। अब दोस्तों सबसे इम्पॉर्टेंट बात, सर्दियों में दोस्तों आपको इस फंगिसाइड जो आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है साफ फंगिसाइड, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अगर ये नहीं है आपके पास तो आप दूसरा फंगिसाइड भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस साफ फंगिसाइड से पौधा हमारा दोस्तों स्वस्थ रहेगा, जो इसकी रूट है वो स्वस्थ रहेंगी और ये पौधा हमारा रूट रॉट का शिकार नहीं होगा और इसका कोडेक्स नहीं ख़राब होगा। तो आप एक एक स्पून आप ले सकते हैं और इसको करीबन आठ इंच का जो पॉट है या दस इंच का पॉट है उसमें आप सीधे उसकी सॉइल में इस तरह से स्प्रे कर सकते हैं। तो जब भी आप वाटरिंग करेंगे तो ये धीरे धीरे पानी के साथ पौधे की रूट्स तक पहुंच जाएगा और पौधे की रूट्स हेल्दी रहेंगी, पौधे का कोडेक्स हेल्दी रहेगा और पौधा स्वस्थ रहेगा। दूसरा काम, आप इसको दोस्तों अपने प्लांट के ऊपर स्प्रे भी कर सकते हैं। तो स्प्रे कर भी सकते हैं और स्प्रे करने से क्या होगा कि आपके जो प्लांट्स के ऊपर का हिस्सा है वो भी स्वस्थ रहेगा। और मैं आपको दिखाता हूँ, पहले तो इस पर स्प्रे कर देते हैं। आपको करना क्या है, पानी लेना है करीबन दो लीटर पानी। तो दो लीटर पानी में या फिर आप तीन लीटर पानी कर लीजिए। तो जैसे मेरे पास ये पाँच लीटर पानी है तो मैं पाँच लीटर पानी में मिक्सर तैयार कर रहा हूँ। तो पाँच लीटर पानी में मैं करीबन दो चम्मच भरकर इसमें साफ फंगिसाइड यूज़ करूँगा। ये देखिए, ये दो चम्मच मैंने भरकर साफ फंगिसाइड करीबन पाँच लीटर पानी में इसे मिक्स कर लिया और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। इस पॉट को हिलाते हैं, जो भी हमारी वाटरिंग can है, और अपने प्लांट्स को ऊपर से नहला देंगे। आप चाहें तो सीधे सॉइल में दे सकते हैं, और तो मैं तो दोनों काम करूँगा, मैं इस प्लांट्स को भी नहलाऊंगा और उसके बाद इन सॉइल में भी इस पानी को दूंगा। ये देखिए, तो बहुत हेल्पफुल है दोस्तों साफ फंगिसाइड हमारे Adenium के प्लांट्स के लिए। तो सर्दियों में जब भी आप वाटरिंग करें दोस्तों तो इस तरह आप संग, साफ फंगिसाइड या फिर दूसरा कोई फंगिसाइड है आप उसको पानी में मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद ही हर पंद्रह से बीस दिन में जब भी आप वाटरिंग करें तो इसका प्रयोग ज़रूर करें। तो इस प्लांट, इससे क्या होगा, आपका प्लांट जो है सर्दियों में भी दोस्तों बिल्कुल स्वस्थ रहेगा। ये देखिए, आपको ये ब्लू कलर दिखाई पड़ रहा है, ये साफ फंगी साइड के कारण दिखाई पड़ रहा है। आप बेविस्टियन फंगीसाइड आता है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर ये कुछ नहीं है दोस्तों तो आप हल्दी पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
ये देखिए, तो जब भी आप पानी दें, आप जो है एक बार बढ़िया से पानी दीजिए, उसके बाद आप इनको कंटिन्यू पानी देने की कोई आवश्यकता नहीं है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया। और ये देखिए मेरे और पौधे हैं, इन सभी पे इसका छिड़काव कर देते हैं। ये देखिए, चलिए और करते हैं स्प्रे। वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है लेकिन आपके काम का है तो देखिएगा ज़रूर, और पसंद आए तो इसे आगे शेयर करते रहिएगा। तो इस तरह दोस्तों आप अपने पौधों को, जो भी आपके Adenium के पौधे हैं, उनको आप सर्दियों के मौसम में भी स्वस्थ रख सकते हैं। एक काम और करते हैं कुछ लोग, क्या करते हैं, जो आपके प्लांट्स हैं, अगर बड़े प्लांट्स हैं तो उनको पॉट से निकाल देते हैं। तो इस तरह से पॉट से निकाल देते हैं और निकालने के बाद इनको क्यों ही रख देते हैं या फिर कहीं पे टांग देते हैं। तो इससे भी पौधे दोस्तों हमारे जो हैं Adenium के ख़राब नहीं होते हैं और ये जो इन्वायरमेंट का उसमें नमी होती है, मॉइस्चर होता है, उसी से इनका भोजन होता रहता है और इन तीन चार महीनों में इन्हें किसी प्रकार के पानी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है और ये यूँ ही सर्वाइव करते रहते हैं। तो ये देखिए इतने सारे निकाल के रखे हुए हैं। तो चाहे एक तरीका ये भी है, आप इन्हें निकाल कर भी रख सकते हैं और उसके बाद इन्हें फरवरी में फिर से रिपोर्ट कर सकते हैं। तो कैसी लगी जानकारी, आप अपना जवाब कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों वीडियो को शेयर करने में बिल्कुल संकोच मत कीजिएगा, साथ ही वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। फिर मिलेंगे दोस्तों किसी नए पौधे की जानकारी के साथ, किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, हैप्पी गार्डनिंग।